अच्छा जी, तो अब हम अपना क्वेश्चन नंबर थ्री सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं। लेफ्ट हैंड साइड में लिख चुकी हूँ। क्वेश्चन नंबर थ्री की हमारी जो स्टेटमेंट है वो है verify the distributive law of complex numbers. ठीक है, अब डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ बेसिकली क्या होता है, उसका रीज़न क्या है, वो मैं आपको रियल नंबर्स में बहुत क्लियरली समझा चुकी हूँ। इसका मतलब ये है कि अगर यहाँ पर ए प्लस बी एओटा हमारा इस वक्त बाहर लिखा हुआ है, ठीक है, यानी कि ये कॉमन सूरत में अगर हम इसको अंदर भी मल्टीप्लाई कर दें तब भी लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड इक्वली आने वाली है। अब नेक्स्ट मुझे क्या करना है, सबसे पहले तो अपनी इस ब्रैकेट को सॉल्व करूंगी। आप अच्छी तरह से देख सकते हैं ब्रैकेट के अंदर जो ऑपरेशन परफॉर्म हो रहा है वो एडिशन का ऑपरेशन है। सो मैं सिंपली क्या करूंगी, जो रियल पार्ट्स हैं उनको रियल में ऐड करवा दूंगी, मतलब कि सी प्लस ई हो जाएगा। जो इमेजिनरी है उनको इमेजिनरी में ऐड करवा दूंगी, मतलब कि डी प्लस एफ हो जाएगा, और एओटा मतलब कि इमेजिनरी पार्ट का जो एओटा है वो कॉमन चला जाएगा, ठीक है, और ब्रैकेट हो गई क्लोज। अब हमारे पास एक ये है इमेजिन, अ, कॉम्प्लेक्स नंबर और दूसरा कॉम्प्लेक्स नंबर ये है, ठीक है, ये दो कॉम्प्लेक्स नंबर्स हैं। अब इनकी मल्टीप्लिकेशन करवानी है। आपको मैंने क्लियरली समझाया हुआ है मल्टीप्लिकेशन किस तरह से करवाई जाती है। ये इसकी पहली वैल्यू है, ये इसकी दूसरी, ये इसकी पहली वैल्यू है और ये इसकी दूसरी वैल्यू है, ठीक है। आप अच्छी तरह से जानते हैं फर्स्ट पार्ट में हम फर्स्ट को फर्स्ट से मल्टीप्लाई करते हैं, मतलब कि A multiply by C plus E, और सेकंड को सेकंड से किस तरह से मल्टीप्लाई करवाते हैं, B multiply by D plus F. अब एक चीज यहाँ पर आपको नजर आ रही होगी, मैंने साइन नहीं लगाया, वो क्या होगा, iota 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 square, iota square की वैल्यू माइनस वन, सो यहाँ पर क्या आएगा हमारे पास माइनस, और ब्रैकेट हो गई क्लोज क्योंकि हमारा रियल पार्ट्स हो गए हैं पूरे। अब चलते हैं इमेजिनरी की तरफ। इमेजिनरी को रिप्रेजेंट करने के लिए लगा लेते हैं एओटा, ठीक है। अब मल्टीप्लिकेशन स्टार्ट करते हैं। जैसे ही इमेजिनरी पार्ट में हम एंटर करते हैं पोजीशन स्वैप कर जाती है, मतलब कि अब हम फर्स्ट को सेकंड से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आ जाएगा, A multiply by D plus F, ठीक हो गया। ए को किससे मल्टीप्लाई करेंगे, डी प्लस एफ से, प्लस अब बी को किससे मल्टीप्लाई करेंगे, सी प्लस ई से, सी प्लस ई से, क्लियर। अब नेक्स्ट स्टेप में हमें क्या करना है, यहाँ से भी ए और बी को अंदर मल्टीप्लाई कर देना है, यहाँ से भी ए और बी को अंदर मल्टीप्लाई कर देना है। A C plus A E minus B D minus B F, ये हो गया रियल पार्ट। चलते हैं इमेजिनरी की तरफ, A D plus A F plus B C plus B E, clear. Left hand side हमारी सॉल्व हो गई। अब चलते हैं अपनी राइट हैंड साइड की तरफ और देखते हैं कि वो लेफ्ट हैंड साइड के इक्वल आती है या फिर नहीं।
ठीक हो गया। अब ये हमारे पास स्टेटमेंट है। सिंपली क्या करेंगे, इन दोनों को और इन दोनों को पहले मल्टीप्लाई करेंगे, इन दोनों के जो आंसर होंगे उनको ऐड करवाया जाएगा। सो यहाँ पर मैं मल्टीप्लिकेशन स्टार्ट करती हूँ। ए को सी से मल्टीप्लाई किया जाएगा, ठीक है, उसके बाद माइनस बी को डी से, ए सी बी डी, फर्स्ट को फर्स्ट से, सेकंड को सेकंड से, प्लस एओटा इमेजिनरी पार्ट को रिप्रेजेंट करेगा। और फिर क्या होगा, फर्स्ट को सेकंड, सेकंड से, मतलब कि ए को डी से प्लस बी को सी से मल्टीप्लाई किया। क्लियर, ये हो गया हमारा क्लोज काम। इस तरफ आ जाते हैं, A E minus B F plus iota, ठीक है। अब क्या होगा, फर्स्ट को लास्ट से, मतलब कि A F plus B E, clear. अब मुझे क्या करना है, ये हो गए क्लोज, ये फर्स्ट हमारा कॉम्प्लेक्स नंबर हो गया, ये हमारा हो गया सेकंड कॉम्प्लेक्स नंबर। इस बात को याद रखिएगा, ये पूरा एक कॉम्प्लेक्स नंबर है और ये पूरा भी एक ही कॉम्प्लेक्स नंबर है। अब रियल को रियल में और इमेजिनरी को इमेजिनरी में ऐड कर देंगे। रियल की बात अगर यहाँ पर की जाए ए सी माइनस बी डी है, सो मैं ए सी माइनस बी डी लिख लेती हूँ। अगर इधर रियल की बात की जाए तो क्या है, A E minus B F, so मैं यहाँ पर लिखती हूँ प्लस, क्योंकि सेंटर में प्लस था, ए ई माइनस बी एफ, ये हो गया हमारा रियल पार्ट। अब चलते हैं अपने इमेजिनरी पार्ट की तरफ। इमेजिनरी पार्ट क्या है हमारे पास, A D plus B C, so A D plus B C plus, क्योंकि सेंटर में प्लस था, A F plus B E, A F plus B E. इसी के साथ हमारा लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड अब आप देख सकते हो बिल्कुल इक्वल आ चुका है। सो इसी वजह से हम नीचे लिख देते हैं that left hand side is equals to right hand side, मतलब कि डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ भी जो है वो यहाँ पर प्रूफ हो चुका। इसी के साथ हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री भी कंप्लीट हो गया। कोई प्रॉब्लम हो या कोई कंफ्यूजन कमेंट सेक्शन में जरूर पूछिएगा। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you so much for watching this video. अल्लाह हाफिज़।